Hi everyone, welcome to Sleepy Classes. Guys आज हम कवर करेंगे types of soil in India. ये हमारा ज्योग्राफी का मॉड्यूल 26 होगा, ठीक है जी। प्रीवियस सेशन में हम लोगों ने बहुत अच्छे से समझा फॉर्मेशन ऑफ सॉइल कैसे होता है मॉड्यूल नंबर 25 में, ठीक है। और देन हमने समझा types of soil, loamy soil, clay soil, sandy soil, silt soil, ठीक है जी, मड सॉइल। और लास्ट में प्रीवियस सेशन में हमने कवर करा था सॉइल ट्रांसपोर्टेशन, मतलब लीचिंग प्रोसेस क्या होता है, कैपिलरी एक्शन क्या होता है, एंड देन हमने समझा था ग्लेइंग, ठीक है जी। और इस सेशन में हम लोग क्या क्या कवर करेंगे, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे सॉइल प्रोफाइल, देन हम समझेंगे सॉइल इरोशन, और लास्ट में हम कवर करेंगे हमारे प्यारे भारत में कौन सी सॉइल हमें देखने को मिलती है, मतलब कितनी टाइप की सॉइल देखने को मिलती है। जनरली एट टाइप्स की सॉइल है हमारे इंडिया में, और उन एट टाइप्स में हमें कौन सी क्रॉप को हम प्रोड्यूस कर सकते हैं वो समझेंगे, और कौन-कौन से रीजन में कौन सी सॉइल हमें देखने को मिलती है, इसको हम अच्छे से डिस्कस करेंगे आज। चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए सॉइल एक्चुअली में होती क्या है, अगर हम बिल्कुल सिंपल टर्म में बात करें सॉइल की, तो upper fertile layer in which plants are grow, ठीक है। फॉर्मेशन में हमने समझा कि फाइव मेन कंपोनेंट होते हैं सॉइल की फॉर्मेशन में, ठीक है। लेकिन मेनली अगर हम कंसिडर करें, मेनली कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं सॉइल की फॉर्मेशन में, एक तो रॉक पार्टिकल, ठीक है, और एक क्या होता है ऑर्गेनिक सब्सटेंस। अब सॉइल की डेफिनेशन क्या थी, upper fertile layer in which plants are grow, जहां पर हमें प्लांट्स ग्रो होते हुए दिखते हैं। अब जो प्लांट्स हैं वो मिनरल कहाँ से लेते हैं, सॉइल से लेते हैं ना, या फिर रॉक से लेते हैं, सॉइल से लेते हैं, ठीक है। तो रॉक क्या हो जाती है, पेरेंट, हमने फॉर्मेशन में अच्छे से समझा था। अब देखिए यहाँ पर जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस है इसको मैंने यहाँ पर क्यों कंसिडर किया है, ध्यान से समझिएगा। जो सॉइल की फर्टिलिटी रेट होती है वो कहीं ना कहीं ऑर्गेनिक सब्सटेंस पे डिपेंड करती है, और हम सॉइल प्रोफाइल में इसको अच्छे से समझेंगे, ठीक है। तभी मैंने यहाँ पर इसका थोड़ा सा जिक्र किया। अब देखिए हमने प्रीवियस सेशन में एक पीएच स्केल भी देखा था कि सॉइल का जो पीएच स्केल में अगर हम देखें तो सॉइल हमें कहाँ पर देखने को मिलती है। देखिए वन टू सेवन हमें सभी के सभी एसिड देखने को मिलते हैं, ठीक है, और सेवन टू फोर्टीन बेस, ठीक है। अब जो हमारी सॉइल होती है वो जनरली न्यूट्रल या फिर स्लाइटली एसिड आप कह सकते हो, ठीक है, सिक्स सेवन की रेंज में हमें देखने को मिलती है। लेकिन लीचिंग प्रोसेस में हमने समझा था प्रीवियस सेशन में जो हमारी सॉइल है वो एसिडिक हो जाती है, ठीक है। अब एसिडिक होने की वजह से मान लो कि अगर हम सॉइल को नॉर्मल करना चाहते हैं, ठीक है, नॉर्मल कंडीशन में लाना चाहते हैं, और हमारी सॉइल क्या है, एसिडिक है, तो हम उसमें क्या ऐड ऑन करेंगे, लाइम, ठीक है। या फिर ऐसे समझ लो कि एसिडिक में हम सॉइल में हम क्या, कौन सा कंपोनेंट या ऑर्गेनिक मैटर देखेंगे, लाइम, ठीक है, और बेस में जिप्सम। वैसे ये ऐड ऑन करते हैं हम नॉर्मल कंडीशन में लाने के लिए, ठीक है। ये एसएससी सीजीएल में क्वेश्चन पूछा हुआ था, तो ध्यान रखना। और ऑर्गेनिक सब्सटेंस मैंने आपको बता बता ही दिया कि सॉइल की फर्टिलिटी रेट को एक तरह से बढ़ा देता है ऑर्गेनिक सब्सटेंस, उस पर कहीं ना कहीं मैटर करती है।
सॉइल की फर्टिलिटी, ठीक है। तो चलिए सॉइल प्रोफाइल हम समझते हैं। अब देखिए सॉइल प्रोफाइल क्या है। वर्टिकल सेक्शन में अगर हम सॉइल की लेयर को अरेंज कर दें, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सॉइल प्रोफाइल। आप वर्टिकल सेक्शन कंसीडर कर सकते हो, ये वर्टिकल सेक्शन आपको देखने को मिल रहे हैं, एक के बाद एक के बाद एक लेयर यहाँ पर बनी हुई है। इसको आप हॉरिजॉन भी बोल सकते हो, एक ही बात है, ठीक है। ये एक स्टैक फॉर्मेट में लेयर्स बनी हुई है, ठीक है जी। अब यहाँ पर O horizon, A horizon, E horizon, B horizon, C horizon, R horizon, ये क्या है, लेयर्स हैं। और इनमें से मेनली जो लेयर्स हैं वो है ए बी सी आर, जिससे डेफिनेटली क्वेश्चन आता ही आता है और इसी से ही क्वेश्चन आता है इन्हीं लेयर से। बट हम समझेंगे सभी लेयर्स को, तभी हमें ए बी सी आर अच्छे से क्लियर होगा, ठीक है। अब देखिए जो ओ होरिजोन है, मतलब जो सबसे टॉप मोस्ट लेयर होती है, ठीक है, वैसे सबसे टॉप मोस्ट लेयर आपकी होती है ए होरिजोन की, लेकिन उससे ऊपर भी एक लेयर होती है, ठीक है, जो जनरली हमें देखने को मिलती है। और इस लेयर में भी कहीं ना कहीं ऑर्गेनिक मैटर्स होते हैं, लेकिन क्या है, अनडिकम्पोज्ड होते हैं, मतलब पार्शली डिकम्पोज्ड होते हैं। ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट हमें ऑर्गेनिक मैटर यहाँ पर देखने को मिलते हैं। या फिर आप ऐसे समझ सकते हो, अगर हम नॉर्मल लैंग्वेज में बात करें, जो लेयर में हमें लीव्स गिरे हुए देखने को मिलते हैं या लिटर, कूड़ा कचरा, उस लेयर को हम लोग क्या बोलते हैं, ओ ओरिजोन लेयर, ठीक है। This layer lies on the top of the decomposed organic matter, decompose नहीं, पार्शली डिकम्पोज्ड, ठीक है, ऐसे आप कह सकते हो। और ये लेयर का जो कलर है हमें डार्क ब्राउन या फिर ब्लैक ब्राउन देखने को मिलता है, ठीक है जी। उसके बाद नेक्स्ट लेयर है, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, इसको ध्यान से समझना। ए होरिजोन या फिर इसको हम टॉप सॉइल भी बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हमें लीचिंग प्रोसेस देखने को मिलता है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ऑर्गेनिक मैटर्स जो होते हैं वो लीचिंग प्रोसेस के दौरान किस तरह से डिकम्पोज होते हैं, इसको समझना। हमने प्रीवियस सेशन में लीचिंग प्रोसेस समझा, यहाँ पर भी हम समझेंगे, तभी हमें ये लेयर अच्छे से क्लियर हो पाएगी, ठीक है। देखो लीचिंग प्रोसेस में हमने समझा था कि जो लीचिंग प्रोसेस है वो ह्यूमिड कंडीशन में होता है, ठीक है, ह्यूमिड कंडीशन या फिर आप यहाँ पर वेट कंडीशन भी कंसीडर कर सकते हैं। वेट कंडीशन, ह्यूमिड कंडीशन में लीचिंग प्रोसेस हमें देखने को मिलता है। मतलब क्या है, प्रेसिपिटेशन ज़्यादा होगा लीचिंग प्रोसेस में, ठीक है, और वेपोरेशन क्या होगा, कम होगा। अब प्रेसिपिटेशन ज़्यादा होगा तो यहाँ पर वाटर हमें देखने को मिलेगा और वाटर्स क्या है, हमें डाउनवर्ड्स जाता हुआ दिखेगा। जब यहाँ पर हैवी प्रेसिपिटेशन होगा और पानी हमें डाउनवर्ड्स जाता हुआ दिखेगा, उस कंडीशन में क्या होगा, सरफेस में जितने भी ऑर्गेनिक मैटर्स होंगे, जो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिक मैटर्स होंगे, वो हमें नीचे की ओर जाते हुए दिखेंगे। मतलब एक तरह से वो क्या हो जाएंगे, डिसॉल्व हो जाएंगे, ठीक है जी। अब यहाँ पर समझो इस लीचिंग प्रोसेस को। देखो लीचिंग प्रोसेस टू टाइप से होता है, एक होता है हमारा लेटोसल, ठीक है जी, और एक होता है हमारा पोडजोल, ठीक है जी। अब जो लेटोसल होता है ये हॉट क्लाइमेट कंडीशन में होता है, ह्यूमिड तो कंडीशन होगी ही होगी लीचिंग प्रोसेस में, लेकिन हॉट क्लाइमेट में होता है। अब यहाँ पर जब भी मिनरल्स की बात करेंगे हम, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि लेटोसल में जो हमारा कौन सा मिनरल डाउनवर्ड हमें जाता हुआ दिखता है या कौन सा मिनरल हमारा डिजॉल्व हो जाता है, वो है सिलिका, ठीक है। ये हमारा डाउनवर्ड हमें जाता हुआ दिखता है। और जो सरफेस पे रह जाता है वो कौन सा मिनरल है, एल्यूमिनियम एंड आयरन। और ये जो लेटोसल है इसी से ही हम लोग देखते हैं कौन सी सॉइल का फॉर्मेशन होता है, लेटराइट सॉइल का, लेटराइट सॉइल, ठीक है जी। और लेटराइट सॉइल कौन से कलर की होती है, रेड कलर की होती है। और पॉडजोल की बात करें हम, पॉडजोल में बिल्कुल ठीक इसके विपरीत कंडीशन होती है, मतलब ठीक इसके वाइस वर्सा कंडीशन आप कंसीडर कर सकते हो। मतलब सिलिका हमें सरफेस में देखने को मिलता है और डाउनवर्ड हमें कौन कौन से मिनरल्स आते हुए दिखते हैं, एल्यूमिनियम एंड आयरन, ठीक है। और यहाँ पर हमें कौन सी कलर की सॉइल देखने को मिलती है, ग्रे कलर की, ठीक है। ये cold condition, cold climate condition में होता है और ह्यूमिड कंडीशन तो यहाँ पर होगी होगी, ठीक है। तभी यहाँ पर लीचिंग प्रोसेस हमें देखने को मिलेगा। तो ए होरिजोन में हमने क्या समझा, लीचिंग प्रोसेस होता है, ठीक है। और ए होरिजोन में लीचिंग प्रोसेस के दौरान क्या होता है, काफ़ी सारे हमारे ऑर्गेनिज्म डाउनवर्ड्स हमें जाते हुए दिखते हैं और इस लेयर में हमें micro organism such as earthworms, fungi, bacteria ये भी देखने को मिलते हैं। बहुत ही आ, आप ऐसे कह सकते हो रिच न्यूट्रिएंट लेयर है ये, ठीक है। Nutrients like iron, aluminium, clay, organic matter are sometimes dissolved, ये डिसॉल्व हमने समझा लीचिंग प्रोसेस के दौरान होता है, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर फैक्ट्स याद रखेंगे, ठीक है जी। उसके बाद है ई ओरिजोन। ई ओरिजोन ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जो ए और बी के बीच में ट्रांसपोर्टेशन का काम करती है, ठीक है, या फिर आप ऐसे समझे ट्रांजिशन का काम करती है, ट्रांजिशन जोन है एक तरह का ए और बी के बीच में, ठीक है, ए और बी के बीच में ये ट्रांजिशन का काम करती है, ठीक है। एलिवेटेड लेयर हम इसको कहते हैं, ठीक है जी। और इसमें भी क्या होते हैं, ये एक्युमुलेट करती है, तो यहाँ पर भी हमें न्यूट्रिएंट्स देखने को मिलते हैं, आयरन, एल्यूमिनियम, ठीक है, ये सारे के सारे हमें न्यूट्रिएंट्स देखने को मिलते हैं और ये लीस्ट करती है ए से बी में, ठीक है। तो एक्युमुलेट होते हैं इसमें, तो यहाँ पर भी हमें मिनरल्स देखने को मिलते हैं। उसके बाद है next C layer, sorry B layer. B layer को हम सब सॉइल भी कहते हैं, ठीक है। ये अगर हम ए के कंपैरेटिवली बात करें, ऐसे क्वेश्चंस भी पूछ लिए जाते हैं कि बताइए ए ज़्यादा फर्टाइल होती है या फिर बी। ए के कंपैरेटिवली अगर हम देखें तो बी लेस फर्टाइल होती है और यहाँ इतने फाइन पार्टिकल्स भी नहीं मिलते, ठीक है। और यहाँ पर न्यूट्रिएंट्स जो है, न्यूट्रिएंट्स हैं वो रीच कर रहे हैं, ठीक है, मतलब लीचिंग प्रोसेस के दौरान यहाँ पर न्यूट्रिएंट्स हमें देखने को मिल रहे हैं और इसीलिए हम इसको कहते हैं जोन ऑफ इलुवेशन, जोन ऑफ इल्यूवेशन, ठीक है जी। और ई ओरिजोन इसमें हेल्प करता है एक्यूमुलेट करने के लिए, ये आपको मैंने बताई दिया प्रीवियस स्लाइड में। उसके बाद देखिए सी ओरिजोन जो है इसको हम सेप्रोलाइट कहते हैं और इसको हम पेरेंट रॉक भी कहते हैं। अब ये जो यहाँ पर पेरेंट रॉक बनते हैं ये एक तरह से बेड रॉक नहीं बनते, मतलब अनब्रोकेबल रॉक नहीं होते, ये वेदरिंग कंडीशन में जो रॉक बनते हैं, ऐसे समझ लो, ज़्यादा बड़े बड़े हम रॉक नहीं कंसिडर करेंगे, ठीक है। ये वेदरिंग कंडीशन में जो रॉक बनते हैं, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सी ओरिजोन या फिर पेरेंट रॉक। हार्ड मास होता है यहाँ पर भी, ठीक है, और हार्ड मास होता है और यहाँ पर भी हमें एक्युमुलेशन देखने को मिलता है, एक्युमुलेट तो होता है इस लेयर में भी, ठीक है, ठीक है जी। और उसके बाद आर जो होरिजोन है, और आर होरिजोन में आप ऐसे समझो सबसे बॉटम लेयर है, इसको बेड रॉक भी कहा जाता है, अनब्रोक अनब्रोकन रॉक भी कहा जाता है। और यहाँ पर हमें कौन कौन से ऑर्गेनिक सब्सटेंस या फिर मिनरल्स देखने को मिलते हैं, ग्रेनाइट, बसाल्ट एंड लाइमस्टोन, ठीक है जी। चलिए ये था लेयर, और लेयर से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन अभी तक प्रीवियस सेशन में आ चुके हैं, प्रीवियस क्वेश्चन आपके साथ मैंने डिस्कस कर लिए जो भी बेसिकली पेपर में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। अब हम डिस्कस करेंगे सॉइल इरोशन। अब सॉइल इरोशन को अगर हम सिंपल टर्म में बात करें, removable of top soil by the natural process is known as soil erosion, ठीक है। मान लो कि यहाँ पर एक सॉइल है, ठीक है, ये एक ग्राउंड है, ठीक है, यहाँ पर आपको सॉइल देखने को मिल रही है, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पर कोई ऐसा प्लांट नहीं लगा हुआ, कोई ट्री नहीं लगा हुआ, और यहाँ पर ये जो सॉइल है वो आगे की ओर खिसक रही है। किसकी वजह से ये आगे की ओर सॉइल इरोशन हमें देखने को मिलेगा, ठीक है, प्रोसेस देखने को मिलेगा विंड की वजह से, ठीक है। मेनली जो सॉइल इरोशन होता है वो टू टाइप से होता है, वैसे थ्री टाइप से होता है, लेकिन हम यहाँ पर टू टाइप्स ही कवर करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, विंड एंड वाटर। सबसे पहले हम वाटर समझते हैं, वो ईजी है। देखिए वाटर इरोशन में क्या होता है, रनिंग वाटर जैसे ही हमें देखने को मिलेगा तो जो सॉइल है वो अपने एग्जैक्ट पोजीशन से आगे की ओर जाती हुई दिखेगी, ठीक है। ये तो हुई नॉर्मल लैंग्वेज में अगर हम बात करें। अगर डेफिनेशन की बात करें, when it rains in the hilly area तो soil get washed away towards the plain. हम देखते हैं ना कि जो सॉइल है वो आ, मिट्टी पानी के बहाव से आगे की ओर चली जाती है, ठीक है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, वाटर इरोशन कहते हैं, ठीक है। अगर हम इसको अच्छे से समझें तो इसको हम फोर पार्ट्स में समझ सकते हैं। सबसे पहले हम समझेंगे स्प्लैश इरोशन या फिर रेन ड्रॉप इरोशन, ठीक है। अब रेन ड्रॉप इरोशन क्या होता है, देखो ये बिल्कुल प्लेन सरफेस है, लेट us suppose ऐसे समझ लो ये प्लेन सरफेस है, यहाँ पर रेन ड्रॉप हिट कर रही है इस प्लेन सरफेस को और ये सॉइल है यहाँ पर, ठीक है। अब ये जो रेन ड्रॉप हिट करेगी ये कितने एम mm की है, फाइव एम एम की, ठीक है। और ये हिट कितनी वेलोसिटी से करती है, थर्टी टू किलोमीटर पर आवर। ऐसे क्वेश्चन भी एसएससी पूछता है, तो ये ध्यान रखना, ये एग्जैक्टली ये फिगर आपने याद रखनी है, ठीक है। तो सॉइल जब हिट करेगी कितनी वेलोसिटी से, थर्टी टू किलोमीटर पर आवर की वेलोसिटी से, तो हमें रेन ड्रॉप की वजह से जो सॉइल का स्ट्रक्चर है वो डिस्ट्रॉय होते हुए दिखेगा। या फिर आप ऐसे समझो, यहाँ पर सॉइल ड्रॉप ना समझो, सॉरी रेन ड्रॉप ना समझो, यहाँ आप टीनी बॉम्ब समझ लो, एक बॉम्ब गिरा और यहाँ पर स्ट्रक्चर बिगड़ेगा कि नहीं बिगड़ेगा, बिल्कुल बिगड़ेगा, ठीक है। यही कंडीशन को हम लोग क्या कहेंगे, स्प्लैश इरोशन कहेंगे, ठीक है, फिर रेन ड्रॉप इरोशन कहेंगे, ठीक है। अगर हम इसको थोड़ा सा अच्छे से समझें, मान लो कि एक रिवर फ्लो कर रही है, ठीक है, और रिवर बहुत तेज़ी से फ्लो कर रही है और यहाँ पर एक प्लेन सरफेस है, तो रिवर अपने साथ यहाँ पर जो सॉइल होगी उसको बहाकर आगे की ओर ले जाएगी, ठीक है। प्रॉपर एक एक लेयर अगर आगे की ओर चली जाए सॉइल की, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, शीट इरोशन, ठीक है जी। Removal of surface soil by running water, इसको हम लोग क्या कहते हैं, शीट इरोशन, ठीक है। उसके बाद जो थर्ड टाइप है वो है रील इरोशन। अब रील इरोशन में क्या होता है, मान लो ये एक सरफेस है, ठीक है, ये ग्राउंड है, ठीक है। अब यहाँ पर बहुत तेज़ी से पानी आया, ठीक है, जब पानी आया तो यहाँ पर बीच बीच में ऐसी रील्स बन गई, ठीक है, मतलब यहाँ पर आपको खड्डा देखने को मिल रहा है, ये प्लेन एरिया बिल्कुल, यहाँ पर सोयल है, यहाँ पर खड्डा बन गया, यहाँ पर इस तरह से रील्स बन गई, ठीक है, एक फिंगर लाइक कंडीशन बन गई यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर रील्स बन गई, ठीक है, और यहाँ पर कहीं ना कहीं हमने देखा कि सॉइल इरोशन हुआ, मतलब सॉइल यहाँ से मूव होगी, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रील इरोशन, ठीक है। Finger like appear on the cultivated land, जो कल्टिवेटेड लैंड में हमें देखने को मिलता है ना, तो उसको हम अच्छे से समझ सकते हैं, वहाँ पर रील इरोशन होता है, ठीक है। अब इसको अगर रील इरोशन को हम एडवांस वर्जन में कंसीडर करें, जब रील बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाए, ठीक है, और हमें जो ये खड्डा था काफ़ी ज़्यादा देखने को मिले और बहुत ज़्यादा यहाँ पर इरोशन हो जाए, ठीक है, एक पूरा का पूरा आदमी इस एरिया में जा सकता है, एंटर कर सकता है, और ऊपर प्लेन सरफेस है, यहाँ पर आपको एक तरह से खड्डा देखने को मिलेगा, ठीक है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, गली इरोशन, ठीक है। When rill increase in size become gully, ठीक है, जब गली का एक रूप ले लेगी, मतलब इतना बड़ा साइज हो जाएगा, देन हम इसको बोलेंगे गली इरोशन, ठीक है। ये बैड लैंड टोपोग्राफी में हमें देखने को मिलता है चंबल वाले एरिया में, इसलिए हम इसको चंबल रवाइंस भी बोलते हैं, ये भी याद रखना, इसको हम चंबल रवाइंस भी बोलते हैं, और तमिलनाडु वेस्ट बंगाल में हमें देखने को मिलता है, ठीक है जी। चलिए उसके बाद हम समझेंगे विंड इरोशन। अब देखो विंड इरोशन को सिंपल लैंग्वेज में समझो, डेजर्ट लाइक कंडीशन है, मतलब डेजर्ट है। अब डेजर्ट में यहाँ पर आपको ना तो कोई पेड़ देखने को मिलेगा, ना ही कोई फिजिकल ऑब्स्ट्रक्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ विंड चल रही है, बहुत ही फास्टली मूव कर रही हैं। अब ये जो विंड फास्टली मूव करेंगी, अब खाली एरिया में और तो कुछ यहाँ पर है ही नहीं जिसको विंड आगे की ओर ले जाए, तो यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा हमें, सोयल। तो ये विंड जब सोयल को हिट करती है और आगे की ओर मूव सोयल हो जाती है, मतलब आगे की ओर हमें देखने को मिलती है सोयल, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, विंड इरोशन। इसको हम एक अन्य नाम से भी जानते हैं, ये भी याद रखना, एओलाइन इरोशन, ठीक है जी, A E O L I L I N E, ठीक है, aeolian erosion. Wind usually blow at high speed in desert due to absence of physical obstruction, तो हमें क्या देखने को मिलता है यहाँ पर, विंड इरोशन, ठीक है। तो चलिए अब विंड इरोशन से बचने के लिए हम लोग क्या एफर्ट्स कर सकते हैं, तो यहाँ समझेंगे हम। और देखो भाई, सबसे पहले है विंड ब्रेक्स। अब विंड ब्रेक्स क्या होता है, just a second, wind breaks क्या होता है, इसको हम लोग बेसिकली क्या कहते हैं, शेल्टर बेल्ट्स भी कहते हैं। शेल्टर बेल्ट्स मतलब एक प्लेन एरिया है, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ ऐसा हमें देखने को मिल, नहीं मिल रहा जिससे विंड को हम ब्रेक कर सकें, विंड की स्पीड को हम कम कर सकें। तो विंड की स्पीड को कम करने के लिए हम यहाँ पर प्लांटिंग करते हैं, ठीक है, ट्री प्लांटिंग करते हैं, लाइन ऑफ ट्री प्लांटिंग, मतलब यहाँ पर हमने प्लांट लगा दिया, यहाँ प्लांट लगा दिया, यहाँ प्लांट लगा दिया, इस तरह से हम लाइन में ट्री की प्लांटिंग करते हैं और इस एरिया को प्रोटेक्ट करते हैं सॉइल इरोशन से, ठीक है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, विंड ब्रेक या फिर शेल्टर बेल्ट, ओके। उसके बाद सेकेंड है हमारा एफोरेस्टेशन। एफोरेस्टेशन तो खैर हम सबको करना चाहिए, प्लांट्स लगाने चाहिए, ठीक है, और इससे भी कहीं ना कहीं हम देखते हैं सॉइल इरोशन कम होता है। उसके बाद है नो टिल फार्मिंग। अब नो टिल फार्मिंग, जब फार्मिंग होती है, जब फार्मर्स बेसिकली फार्मिंग करते हैं, आ, किसी की, कि कोई भी क्रॉप यहाँ पर लगाते हैं तो वो वहाँ पर प्लोइंग करते हैं, ठीक है। और अगर मान लो कि प्लोइंग यहाँ पर ज़्यादा हो जाता है और यहाँ पर विंड्स चलती हैं तो यहाँ पर सॉइल इरोशन हमें देखने को मिलता है। तो जितना हमें जितनी नीचे हमें सीड्स लगाना है उतना ही हम प्लोइंग करेंगे, तो इसको हम लोग बेसिकली क्या बोलते हैं, नो टिल फार्मिंग, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है टेरेस फार्मिंग। टेरेस फार्मिंग ये एक तरह का आपको देखने को मिलता है हिली एरिया में, ठीक है। हिली एरिया में इस तरह से ये हिल्स होते हैं, ठीक है, और इनको डिज़ाइन करा जाता है जब हिल्स में फार्मिंग करी जाती है, इस तरह से इनको डिज़ाइन करा जाता है, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, टेरेस फार्मिंग, ठीक है। इससे क्या होता है, एक स्लोपिंग एरिया को हमने डिवाइड कर दिया, ठीक है, इससे सॉइल इरोशन बहुत कम होता है। Soil from being washed away, मतलब अगर यहाँ तो बहुत जल्दी वास्ट होगी, ठीक है, जल्दी जल्दी यहाँ पर फ्लो होती दिखेगी, लेकिन यहाँ पर हमने एक इसको स्लोप को इस तरह से डिवाइड कर दिया, इससे हमारा सॉइल इरोशन कम होगा, ठीक है। उसके बाद है कंटूर बंडिंग। कंटूर बंडिंग को हम ट्रेंचिंग भी कहते हैं, दो फीट के या एक फीट के गड्ढे कर दो, इससे क्या होगा, सॉइल इरोशन कम होगा, ठीक है। उसके बाद है मल्चिंग। मल्चिंग काफ़ी फेमस है, ये बहुत बार एग्जाम में आ भी जाता है, ठीक है, इसको ध्यान से समझना। देखो सॉइल की सरफेस जो होती है उसमें हम कुछ ना कुछ लगा दें, placed over the soil surface to maintain moisture and improve soil condition. Soil की कंडीशन को इंप्रूव करने के लिए, उसकी मॉइस्चर की कंडीशन को इंप्रूव करने के लिए ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक हम कुछ भी यहाँ पर अगर प्लेस कर दें, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मल्चिंग बोलते हैं, ठीक है। ग्रास क्लिपिंग कर सकते हो आप, स्ट्रॉ लगा सकते हो यहाँ पर, बार्क चिप्स लगा सकते हो, स्टोन्स लगा सकते हो, प्लास्टिक लगा सकते हो, ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मल्चिंग करना है। मल्चिंग क्यों करना है, उसकी मॉइस्चर को मेंटेन करने के लिए और सॉइल की कंडीशन को इम्प्रूव करने के लिए, ठीक है। उसके बाद देखो रिवर्स के फ्लो को कम करने के लिए हम क्या करते हैं, डैम्स बनाते हैं, ठीक है, और पानी को सेव भी करते हैं, इससे पानी सेव भी हो जाता है, और अगर फ्लड वगैरह कंडीशन होती है तो डैम्स कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट भी करते हैं। उसके बाद स्टोन पिचिंग, यहाँ पर स्टोन पिचिंग भी करा जाता है, ठीक है, इस तरह से स्टोन पिच कर दिया जाता है, मतलब स्टोन को यहाँ पर प्लेस करा जाता है सॉइल में, सॉइल इरोशन से बचने के लिए। उसके बाद है वायर नेटिंग। ये वायर नेटिंग खैर बहुत कॉस्टली पड़ता है। अब आप, आपने बॉर्डर में देखा होगा ना कि यहाँ पर मान लो कि ये पाकिस्तान का है, ये इंडिया का बॉर्डर है, यहाँ पर फेंसिंग होती है, ठीक है, वायर की। तो इसको आप ऐसे समझ लो ज़मीन पे फेंसिंग करी हुई है, ठीक है, वायर नेटिंग की हुई है। ये खैर बहुत कॉस्टली पड़ता है, ठीक है, इससे भी सॉइल इरोशन हमारी कम होती है, ठीक है। उसके बाद टेट्रापोड्स इन बीच, अगर आपने कभी बीच देखे होंगे, ठीक है, अगर आप गए होंगे तो वहाँ पर इस तरह के टेट्रापोड्स पड़े होते हैं, ये टेट्रापोड्स कहा जाता है, ठीक है, पत्थर के टेट्रापोड्स, ठीक है। ये कहीं ना कहीं सॉइल जो पानी बहुत तेज़ी से आता है उसको कहीं ना कहीं रोकते हैं ये टेट्रापोड्स, ठीक है। उसके बाद relay farming, relay farming crop harvesting के दौरान होता है। इसको uh, ऐसे समझो कि एक फार्मर है, ठीक है, उसको पता है कि अब जब क्रॉप हार्वेस्टिंग होगा तो ये पूरा का पूरा लैंड खाली हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या करता है, सेकंड क्रॉप को भी साथ के साथ ग्रो कर देता है यहाँ पर। मतलब ऐसे समझ लो कि ये एरिया में पहले कोई क्रॉप लगी हुई और ये एरिया खाली पड़ा है, जब इसका हार्वेस्टिंग का समय आएगा तो यहाँ पर कुछ ना कुछ प्लोइंग कर देगा, कोई क्रॉप को प्लोइंग कर देगा, यहाँ पर सॉइल इरोशन कम होगा, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रिले फार्मिंग, ठीक है। उसके बाद क्रॉप रोटेशन, क्रॉप रोटेशन तो खैर अच्छा भी होता है, जो सॉइल की फर्टिलिटी रेट बना रहता है, ठीक है। उसके बाद शिफ्टिंग कल्टीवेशन, ये हमें नॉर्थन ईस्टर्न स्टेट्स में देखने को मिलता है। उसके बाद ploughing the land in right direction, ये तो खैर मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। तो ये बेसिकली सॉइल इरोशन से हम लोगों को बताते हैं, सॉरी बचाते हैं, ठीक है। और सॉइल कंजर्वेशन में यही पॉइंट्स मेनली हमने जो डिस्कस करें, यही आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से सॉइल। देखिए मैंने अभी आपको बताया इंडिया में एट typesofsoil हैं। स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था एलुवियल सॉइल, जिसको हम काछारी सॉइल भी बोलते हैं, ठीक है, black soil, red soil, laterite soil, arid, mountain, peaty and saline soil, ठीक है। एट टाइप की सॉइल्स होती हैं मेनली। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे एलुवियल सॉइल, ठीक है, क्योंकि हमारे भारत में 43% का जो एरिया है वो कवर करती है एलुवियल सॉइल, ठीक है। और ये मेनली हमें कहाँ देखने को मिलती है, यहाँ मैप देखिए, ये है हमारी एलुवियल सॉइल, ये हमारा नॉर्थन वाला जो पार्ट है, ठीक है, यहाँ पर मेनली देखने को मिलती है। गंगा ब्रह्मपुत्रा वाला रीजन आप कह सकते हो, जहाँ से गंगा और ब्रह्मपुत्रा, ये ब्रह्मपुत्रा ये यहाँ फ्लो नॉर्थन ईस्टर्न स्टेट से करती है, ठीक है। ये पूरा का पूरा गंगा प्लेन है, ठीक है। ऐसे समझ लो हिमालय वाला जो नॉर्थन वाला पार्ट है, यहाँ पर एलुवियल सॉइल हमें देखने को मिलती है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर समझते हैं। देखिए मेन मेन से पॉइंट मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर एलुवियल सॉइल के जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। The soil formed by flood water and river water, ये सॉइल किस तरह से हमारे को इसका फॉर्मेशन देखने को मिलता है, फ्लड वाटर और रिवर वाटर से, ठीक है। और पूरे के पूरे भारत में अगर हम देखें 43% का एरिया कवर करती है। और इसमें कौन से न्यूट्रिएंट्स हमें देखने को मिलते हैं, तो याद रखना पोटाश, एक यहाँ पर एड ऑन कर लो, लाइम, ठीक है, ये हमें देखने को मिलता है इस सॉइल में। और फॉस्फोरस की यहाँ पर कमी देखने को मिलती है, ठीक है, ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है, इसको भी याद रखना। और एलुवियल जो सॉइल होती है इसकी फर्टिली फर्टिलिटी रेट इतना ज़्यादा होता है, यहाँ पर हम कोई भी क्रॉप को प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है, कोई भी क्रॉप यहाँ पर लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये सॉइल एक तरह से सभी क्रॉप के लिए बेनिफिशियल है, ठीक है। और अगर इसको हम इस डायग्राम में देखें, ठीक है, अब इसमें कुछ रीजन्स हैं, जैसे भाबर रीजन है, हिमालय रीजन है, तराई रीजन है, खादर रीजन है, बांगर रीजन है, इसको हम अच्छे से समझते हैं, ठीक है। हिमालय रीजन तो खैर जो हिमालय वाला पार्ट है वहाँ पर जो ये एलुवियल सॉइल हमें देखने को मिलती है, ठीक है, उसको हम हिमालय वाला पार्ट कह देते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर समझने वाला जो पॉइंट है वो ये है, भाबर रीजन में जो फर्टिलिटी रेट होती है वो बहुत कम होती है। ये क्वेश्चन आया हुआ है कि इसमें इन चारों में से बताइए कि फर्टिलिटी रेट किसमें कम होता है, तो ये बाबर वाले रीजन में कम होता है, ठीक है। उसके बाद खैर देखो सॉइल में जो नाइट्रोजन होता है वो हमें कम देखने को मिलता है, ठीक है, आ, अगर हम इस एलुवियल सॉइल की बात करें, ठीक है। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि एलुवियल सॉइल की कौन सी टाइप में, इन पांचों में से कोई चार यहाँ पर आपको दे दिए जाए ऑप्शन में, तो कौन सी सॉइल की टाइप में हमें नाइट्रोजन ज़्यादा देखने को मिलता है, वो है ट्राई रीजन, ठीक है। ट्राई रीजन में हमें मेनली नाइट्रोजन देखने को मिलता है। यहाँ पर पानी वाला एरिया होता है, ये पानी वाली सॉइल होती है, मतलब पानी भरा रहता है इस रीजन में, ठीक है। और इसी वजह से यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिसीज़ भी होती हैं, ठीक है, मतलब मच्छर मक्खियाँ यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलती हैं, ठीक है। ये ऐसी एज इट इज़ बुक में लिखा हुआ था, ठीक है, तो आप लोग ऐसे भी याद रख सकते हैं, ठीक है। एसएससी में खैर क्वेश्चन आया था कि नाइट्रोजन कहाँ पर होता है, ठीक है, ऐसा क्वेश्चन नहीं आया था, बट जस्ट फॉर जनरली आपको पता होना चाहिए। उसके बाद है खादर। खादर न्यू एलुवियल सॉइल है, ये बेसिकली यूपी आंध्र प्रदेश वाले रीजन में आपको देखने को मिलेगा। इसको आप याद रख सकते हैं, it is deposit by annual flood, जो एनुअल फ्लड आता है, ठीक है, उसकी वजह से जो यहाँ पर सॉइल को हम डिपॉजिट होते हुए देखते हैं, इसको हम खादर सॉइल बोलते हैं, ठीक है। और उसके बाद जो आपका बांगर वाला जो सॉइल है, जो जो रीजन है, ये बेसिकली ओल्ड सॉइल होती है, deposit away from the flood plain, जो फ्लड प्लेन से अवे वाला रीजन होता है उसको हम बांगर रीजन बोलते हैं, ठीक है। एक डेल्टा रीजन भी होता है। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पर याद रखना, खादर और बांगर को अगर हम यहाँ पर कंसीडर करें, ठीक है, इसमें मेनली हमें क्या देखने को मिलता है, कैलकेरियस कंक्रीशन। कैलकेरियस कंक्रीशन क्या होता है, कंकर, ठीक है। तो ये हमें कहाँ देखने को मिलता है, खादर और बांगर वाले रीजन में, ठीक है जी। चलिए उसके बाद है ब्लैक सॉइल। ब्लैक सॉइल को हम रेगूर सॉइल भी बोलते हैं, ठीक है, और इसको हम ट्रॉपिकल चेरनोजेम्स भी बोलते हैं। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ट्रॉपिकल चेरनोजेम्स, ठीक है, और इसको ब्लैक सॉइल, रेगूर सॉइल, ठीक है, और कॉटन सॉइल भी हम कंसिडर करते हैं ब्लैक सॉइल को, ठीक है। अच्छा, मैंने प्रीवियस सेशन में आपको बताया था, यहाँ पर समझो, यहाँ स्पेस अच्छा है, देखिए जब वोल्केनिक वोल्केनिक एक्टिविटी होती है, मतलब वोल्केनिज्म आता है, ठीक है, वोल्केनो आता है, तो यहाँ पर लावा बाहर आता है, ठीक है, ये क्रेटर माउथ बन जाता है, ठीक है, और यहाँ से लावा बाहर आता है और यहाँ पर इस तरह से ये जमना शुरू हो जाता है इस रीजन में। और ये जो वोल्केनिज्म वोल्केनिज्म होता है यहाँ पर, मतलब ये जो रोक बनती है इससे, इसी इसी से ही फॉर्मेशन होता है रेगूर सॉइल का, ठीक है। या ऐसे समझो black soil formed by the basalt rock या फिर वोल्केनिज्म। जो वोल्केनिज्म के बाद हमें फॉर्मेशन देखने को मिलता है सॉइल का, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ब्लैक सॉइल बोलते हैं, ठीक है। और ये बाद में वेदरिंग और सॉइल इरोशन से इसका बेसिकली फॉर्मेशन होता है, ठीक है। और इसका ब्लैक कलर क्यों होता है? ब्लैक कलर इसका होता है मैग्नेट मैग्नेटाइट टाइटन फेरस की वजह से, ठीक है जी। Magnetite, titan ferrous and silicate की वजह से इसका ब्लैक कलर होता है, ठीक है। और इसमें नंबर ऑफ कैपिलरीज फाउंड होती हैं, मतलब बहुत सारी कैपिलरीज एक्शन हमें देखने को मिलता है। अब कैपिलरी एक्शन क्या है? हॉट एंड ड्राई क्लाइमेट की कंडीशन में ये हमें कैपिलरी एक्शन देखने को मिलता है, मतलब यहाँ पर एवेपोरेशन ज़्यादा होता है, प्रेसिपिटेशन कम होता है, मतलब एक तरह का आप ड्राई वाला रीजन कंसिडर कर सकते हो। एवेपोरेशन ज़्यादा है, पानी तो यहाँ ज़्यादा होगा तभी एवेपोरेशन होगा, ठीक है। मतलब ये जो सॉइल होती है इसके बीच में स्पेस होता है और इसके बीच में से ही यहाँ पर एवेपोरेशन देखने को मिलता है, ठीक है। और जब ये सॉइल को आप देखोगे, ठीक है, वैसे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है लेकिन यहाँ पर स्पेस नहीं देखने को मिल रहा सॉइल में, ठीक है। इसको गूगल पर एक बार देखना, इसमें स्पेस होता है सॉइल के बीच में, मतलब क्रैक एक तरह से हमें देखने को मिलते हैं और इस क्रैक की वजह से हम लोग इसको क्या कहते हैं, सेल्फ प्लोइंग सॉइल भी कहते हैं, ठीक है। वाटर ऑब्जॉर्प्शन पावर इसकी अच्छी होती है क्योंकि नंबर ऑफ कैपिलरीज यहाँ पर फाउंड होती हैं हमें, ठीक है। और ये कौन से एरिया में हमें देखने को मिलती है ब्लैक सॉइल? डेक्कन प्लेट्यू में, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान। मेनली हम लोग कंसीडर करें अगर कॉटन की सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कहाँ पर होती है, ठीक है, तो वो आप लोग याद रखेंगे गुजरात, ठीक है जी। उसके बाद नेक्स्ट है रेड सॉइल। रेड सॉइल को हम लोग येलो सॉइल भी कहते हैं। अब क्यों कहते हैं येलो सॉइल, इसको ध्यान से समझना, ठीक है जी। देखो ये सेमी एरिड एरिया में हमें देखने को मिलती है रेड सॉइल, जहाँ पर रेनफॉल बहुत कम होता है, ठीक है। और इसका फॉर्मेशन कैसे होता है, डिफ्यूज़न ऑफ आयरन ऑक्साइड, ठीक है। इसका मेनली फॉर्मेशन हमें कैसे देखने को मिलता है, diffusion of iron in crystalline and metamorphic rock, ठीक है। और ये येलो कलर की विजिबल कब होती हैं, जब ये हाइड्रेटेड फॉर्म में हो जाती हैं, ठीक है। कुछ समय के बाद ये हाइड्रेटेड फॉर्म में होती हैं तो ये सॉइल हमें येलो कलर की विजिबल होती है, ठीक है। और भारत में सेकेंड लार्जेस्ट सॉइल है ये, ठीक है, एटीन पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास देखने को मिलती है। एलुवियल सॉइल फोर्टी थ्री परसेंट और ये एटीन पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास, ठीक है। उसके बाद है आ, ये है रेड सॉइल, ठीक है। और उसके बाद है फॉरेस्ट एंड माउंटेन सॉइल। ये हाई एलिवेशन एरिया में देखने को मिलेगा माउंटेन सॉइल। और इसका जो टेम्परेचर है, जस्ट सेकेंड, टेम्परेचर है इसमें कम होगा माउंटेन सॉइल में, और टेम्परेचर कम होगा तो यहाँ पर हमें कौन सा मिनरल देखने को मिलेगा, सिलिका, ठीक है। Silica found in this soil, ठीक है। और सिलिका होगा तो इसका नेचर क्या होगा इस सॉइल का, एसिडिक, और एसिडिक होगा, एसिडिक होने की वजह से इसका फर्टिलिटी रेट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। मतलब आप यहाँ पर कंसिडर कर सकते हैं इंस्पाइट ह्यूमस फाउंड, और ये कौन सा रीजन है? जो हमारा टी कॉफ़ी जो कर्नाटका तमिलनाडु वाला रीजन है, ठीक है, जो शेडो रीजन बनता है हमारा वेस्टर्न घाट के बाद, तो यहाँ पर बेसिकली इस ये क्रॉप हम प्रोड्यूस कर पाते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट है, ये है आपकी माउंटेन सॉइल। उसके बाद है एरिड सॉइल। एरिड सॉइल जो है यहाँ पर भी रेनफॉल क्या होता है, कम होता है, ठीक है। और रेनफॉल कम, बहुत कम होता है, लगभग 25 सेंटीमीटर के आसपास। ये क्वेश्चन भी पूछा हुआ है कि एरिड सॉइल में कितना रेनफॉल हमें देखने को मिलता है, ट्वेंटी सेवेंटी, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर के आसपास, ठीक है। और लेकिन यहाँ पर वेपोराइजेशन हाई होता है, प्रेसिपिटेशन लो होता है, वेपोराइजेशन हाई होता है, तो हम लोग यहाँ कंसिडर कर सकते हैं कैपिलरी एक्शन की कंडीशन बनती है, ठीक है। और यहाँ पर कौन से कंपोनेंट हमें मेनली ज़्यादा देखने को मिलते हैं, सिलिका, एंड एक हमें यहाँ पर देखने को मिलता है कैल्शियम की लेयर यहाँ पर बन जाती है, ठीक है। कैल्शियम की लेयर बनती है तो कैल्शियम की लेयर किसको अपोज करती है, वाटर अब्जॉर्प्शन को, ठीक है। तो calcium layer opposed water absorption, ठीक है। तो ये वाली जो सॉइल होती है इसमें मेनली हम फूड क्रॉप्स को ही प्रोड्यूस कर पाते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद है नेक्स्ट लेट्राइट सॉइल। अब लेट्राइट सॉइल जो है ये फॉर्म्ड होती है ब्रिक्स से, ठीक है। जो ब्रिक्स होती है ना उससे बेसिकली लेट्राइट सॉइल का फॉर्मेशन हमें देखने को मिलता है। और ये आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, जहाँ पर हैवी रेनफॉल होगा। अब हैवी रेनफॉल की कंडीशन कहाँ पर होती है, देखिए अभी मानसून हिट कर चुका है हमारे इंडिया में, ठीक है। मालाबार कोस्ट, वेस्टर्न घाट वाला रीजन जो है यहाँ पर बहुत ज़्यादा हमें रेनफॉल देखने को मिलती है। तो आप ये एरिया भी कंसिडर कर सकते हो क्योंकि यहाँ काफ़ी ज़्यादा रेनफॉल होती है, ठीक है। और इसका फॉर्मेशन मेनली ब्रिक से होता है, ठीक है। हैवी रेनफॉल एरिया में ये लेटराइट सॉइल पाई जाती है और इसमें इंटेंस लीचिंग होती है, लीचिंग प्रोसेस ऑब्वियसली अगर मैंने आपको बताया था ह्यूमिड लाइक कंडीशन होगी, वेट कंडीशन होगी, तो वहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, लीचिंग कंडीशन देखने को मिलेगी, ठीक है। और इसी वजह से लीचिंग कंडीशन की वजह से लाइम एंड सिलिका यहाँ पर वाश्ड हो जाता है, मतलब नीचे की ओर चला जाता है, ठीक है। और ऊपर क्या रह जाता है, एल्यूमिनियम एंड आयरन, ठीक है। जो लीचिंग में एक्चुअली में हमने समझा था लेटो सोइल में, उसको आप यहाँ पर हमने, मैंने आपको बताया था लेटो सोइल के बाद कौन सी सोइल का फॉर्मेशन होता है, लेटराइट का, ठीक है। तो ये, ये याद रखना। चलिए उसके बाद नेक्स्ट है हमारा पैटी सोइल। पैटी सोइल जो है ये मेनली ह्यूमस कंटेंट इसमें ज़्यादा होता है, ठीक है। Has a large quantity of humus content, और इसी वजह से हम वेजिटेशन बहुत ज़्यादा कर पाते हैं, मतलब वेजिटेबल यहाँ पर बहुत ज़्यादा ग्रो कर पाते हैं, ठीक है। और ये भी हाई रेनफॉल वाले एरिया में हमें देखने को मिलती है पैटी सॉइल, हाई ह्यूमिडिटी होती है यहाँ पर, ठीक है। और हाई ह्यूमिडिटी होगी और हाई रेनफॉल होगा तो यहाँ पर वाटर ऑब्जॉर्प्शन कैपेसिटी भी क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। और अच्छा एक कंडीशन यहाँ पर आप लोग याद रखना, इस सॉइल में समटाइम्स टॉक्सिक सब्सटेंस होते हैं, ठीक है, और ये जो टॉक्सिक सब्सटेंस होते हैं ना, ये प्लांट की लाइफ को कहीं ना कहीं कम कर देते हैं। अब टॉक्सिक सब्सटेंस क्यों होते हैं? क्योंकि इसमें प्रेजेंस होता है इस सॉइल में फेरस एंड एल्यूमिनियम सल्फेट, ठीक है जी, फेरस एंड एल्यूमिनियम सल्फेट। तो आप ये पॉइंट को याद रखना, this soil is sometimes highly toxic to plant life due to presence of ferrous and aluminium sulphates in it, ठीक है जी। तो ये था पैटी सॉइल। और अच्छा एक मिनट, जो आप हमारी एक लास्ट सॉइल है इसकी पीपीटी मैं ऐड ऑन कर दूंगा जब आपको ये पीडीएफ मिलेगी Telegram Channel में। एक सॉइल रहेगी हमारी सेलाइन सॉइल, इसको भी समझ लेते हैं। ये भी काफ़ी रीजन में हमें देखने को मिलती है सलाइन सॉइल, ठीक है। और इसकी अगर हम करेक्टराइज्ड मतलब करेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो आप लोग याद रखना, saline soil is characterized by the presence of sodium, potassium and magnesium, ठीक है जी। तो ये एट टाइप्स की सॉइल हैं और यहाँ पर मैप के थ्रू आप लोग अच्छे से देखना कि कौन सी सॉइल कहाँ पर हमें देखने को मिलती है। जब हम नेक्स्ट सेशन में अच्छे से समझेंगे कि इन सॉइल से हम कौन-कौन से वेजिटेबल को प्रोड्यूस कर सकते हैं, या फिर जो हमारा नेक्स्ट सेशन होगा उसमें आपको ज़्यादा अच्छे से कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। होपफुली आपको आज का जो हमारा टॉपिक था typesofsoil in India वो अच्छे से समझ में आया होगा। अगर इनकेस आपका कोई डाउट होगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पोस्ट करिएगा। चलिए, थैंक यू सो मच।